और बाबा को शाम को प्रसंद करने के लिए, बाबा की कृपा प्राप्त करने के लिए शाम कता अविश्य सुननी चाहिए फिर भी जो दरिद्री है, जो अभागा है, जो संतान हीन है, जो मुक्ष की कामना चाहता है उसको भी श्याम कथा जरूर जरूर सुननी चाहिए संतान ही जो मुक्ष की कामना चाहता है कि मेरा मुक्ष हो जाए उसको श्याम कथा सुननी चाहिए जिसके बच्चे नहीं होते हो जिसके बच्चे होते ही मर जाते हो ऐसे व्यक्ति को ऐसे स्त्रियों को यतन पूर्वक घर में एक बाबा शाम की जोद जलाते वे बाबा शाम के नाम का दिपक जलाते वे अपने इश्ट के नाम का स्मरण करते वे कथा सुननी चाहिए अब बार करके तो देखिए एक बार आप करके तो देखिए कथा स्रवन करके तो देखिए आपको जीवन अकर नहीं बदले और जब कथा सुनो अपनी मन की कोई काम ना बाबा शाम से कहो तो बाबा को मन लगा कर कहना बाबा सुनो जो हूँ जेसा हूँ तेरा हूँ तो बदी ये वस्तु गोविंदम मेरा कुछ भी नहीं है बाबा जो कुछ हूँ तेरा है ये मन में भाव रखकर आप कथा स्रवन करोगे तो आपको उसका पूरा का पूरा पुणने लगेगा आपको पूरा का पूरा लाब मिलेगा और खाटू आते हो खाटू आप जब आते हो बाबा का नाम लेते हो घर में भी बाबा की जब जोत लेते हो तो एक भाव जुरूर गाया करो बाबा से कहा करो बाबा सुनो ये मन के भाव बाबा को जुरूर सुनाया करो आप भले गाना जानते हो नहीं जानते हो कोई फर्क नहीं पड़ता आपका सुर्केसा भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता भगवान तो प्रेम शी दिशते हैं प्रभल प्रेम के पाले पढ़कर प्रभु को नियम बदलते देखा है मस्ती से सुनाया गरो अपने भावदिगार भगवान के सामने रखा गरो क्योंकि वो सब जानता है वो घट घट का वासी है वो हर बात को जानता है शाम बाबा तो हर बात को जानता है और बाबा शाम से कहना बाबा सुनो दीनानात मेरी बात छानी कोणी तेरे से आंखडली चुरा कर बाबा जासी गठे वेरे से आंखडली चुरा कर बाबा जासी कर बाबा तो हर दो हर दो हर जासी